क्या ऐसी हैबिट्स है जो आप अभी अपने अंदर इनकलकेट कर सकते हो जिससे आपको अगले कुछ टाइम में रिजल्ट मिल सकता है? अगर आप लोगों ने इस तरीके से मैथ्स डेवलप की हुई है दोस्तों तो आप बहुत ज़्यादा उम्मीद ना रखें अपने आप से, है ना? अपने आप से बहुत ज़्यादा plus twenty into twenty one by two का होल स्क्वायर आए। अब दोस्तों मेरी कैलकुलेशन करने का एक तरीका है, तो मैं आप लोगों को दोस्तों कुछ मेथड्स बताता हूँ जो मैंने अपनी लाइफ में अप्लाई किए हैं। हाय गाइस, कैसे हो आप लोग? सो दोस्तों आप लोग लगातार मुझसे ये चीज़ पूछते रहते हो कि सर आपकी मैथमेटिक्स कैसे डेवलप हुई है, क्या आप सर पैदाइशी मैथमेटिक्स में इतने अच्छे रहे हो? तो दोस्तों मैंने हमेशा इसका एक ही आंसर देता हूँ और वो आंसर ये होता है कि भाई जो मैथमेटिक्स है ना दोस्तों वो एक प्रोसेस से डेवलप होती है, उसमें टाइम लगता है। बट क्या ऐसी हैबिट्स है जो आप अभी अपने अंदर इनकलकेट कर सकते हो जिससे आपको अगले कुछ टाइम में रिजल्ट मिल सकता है, वो मैं आप लोगों को बता सकता हूं दोस्तों। सो, दोस्तों मैथमेटिक्स एक ऑब्वियसली एक लॉजिकल सब्जेक्ट है, राइट? तो ये डेवलप किया जा सकता है, ठीक है। बट जो कैलकुलेशन स्पीड्स है ना, जो कैलकुलेशन स्पीड होती है वो सब चीज़ें एक्चुअली हर दिन डेवलप होती है, हर घंटे डेवलप होती है, ठीक है। तो दोस्तों जब मैं छोटा था ना, मेरे पापा मुझसे बहुत सारी मैथ की चीज़ें करवाते थे और मैं अननोइंगली करता था, मुझे बस मज़ा आता था। जैसे हम लोग गाड़ी में गए तो उन्होंने पूछ लिया कि यार ये देखो ये गाड़ी का नंबर है, इन गाड़ी के नंबर की सबकी सम ऑफ डिजिट्स करते जाओ। तो मैं sum of digit sum of digit sum of digit करता जाता था, चार डिजिट का fast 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 sum of digit करता रहता था। और मेरा सिंपल एक टारगेट होता था जो पापा बोलते थे, बस तुझे ये बताना है कि थ्री से डिविजिबल है या नहीं है। मतलब मेरे पापा को आइडिया था कि सम ऑफ डिजिट्स अगर तीन से डिविजिबल है तो आंसर भी तीन से डिविजिबल आता है, ठीक है। तो इस तरह की चीज़ें जो है ना वो जब नंबर की समझ डेवलप होती है इसी तरीके से, ठीक है। तो मैं आप लोगों को दोस्तों कुछ मेथड्स बताता हूँ जो मैंने अपनी लाइफ में अप्लाई किए हैं। ऑब्वियसली कोई शॉर्टकट नहीं है, अगर आप लोग शॉर्टकट के लिए इस वीडियो को देख रहे हैं तो तुरंत बंद कर दीजिए दोस्तों, बट आपको जो रिजल्ट मिलेंगे वो एवर लास्टिंग होंगे, ठीक है। तो चलिए सबसे पहला दोस्तों जो है वो ये है कि do you have curiosity to juggle the numbers and do you have ability to find the answers, ठीक है। ये चीज दोस्तों बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब देखिए मैं आप लोगों को एक बहुत सिंपल सा नंबर निकाल के देता हूं, ठीक है। मतलब आप किसी भी नंबर के बारे में कितना सोच सकते हैं। जैसे एक स्पेसिफिक नंबर मैं देता हूं one six eight one, right. One six eight one दोस्तों फोर्टी वन का स्क्वायर है, राइट। अब आप ये देखो सिक्सटीन फोर का स्क्वायर, एट्टी वन नाइन का स्क्वायर, फोर टू का स्क्वायर, वन वन का स्क्वायर, करेक्ट। फिर ये फोर टू का स्क्वायर, ये नाइन थ्री का स्क्वायर।
ठीक है, तो अब कोई भी नंबर आपको दिखा तो आप उसके बारे में कितना सोच पा रहे हो, उसको कितना जगल कर पा रहे हो। जितना ज्यादा हम लोग नंबर्स के बारे में सोचते हैं उतने ही नंबर से फेमिलियरिटी इंप्रूव होती है। ठीक है, उतनी ही ज्यादा नंबर से फेमिलियरिटी इंप्रूव होती है। जैसे दोस्तों देखो, ये नंबर है आपका 221, आप इसको देखते ही 17 इंटू थर्टीन याद आता है, राइट। 17 इंटू थर्टीन इस वजह से याद नहीं आता कि ये 221 है, ये इस वजह से याद आता है क्योंकि 225 एक नियरेस्ट स्क्वायर है और फिर मैं इसको 15 स्क्वायर माइनस 2 स्क्वायर करके 17 इंटू थर्टीन कर पा रहा हूं। तो ये सब चीजें दोस्तों डेवलप करनी पड़ती है। कोई भी नंबर देखो, उसके लिए क्या करना है आप लोगों को, बस सिंपल एक क्यूरियोसिटी रखनी है। कोई भी नंबर देखो उसके बारे में सोचो, कोई भी नंबर आप देख रहे हो उसके बारे में सोचो, वो किससे डिविजिबल हो रहा है, परफेक्ट स्क्वायर है या नहीं है, परफेक्ट क्यूब है या नहीं है। जैसे देखो मैं आपको दो नंबर्स बताता हूँ दोस्तों, 2187 और 2197, ये दोनों इतने पास पास के नंबर्स हैं, ठीक है ना, 2187 और 2197, ठीक है। अब आप देखेंगे ना दोस्तों, तो ये वाला जो नंबर है ये 3 की पावर समथिंग है, मतलब इनफैक्ट 3 की पावर 7 ही है, तुम लोगों से क्या छुपाना, 3 की पावर 7 है और ये 13 क्यूब है, ठीक है। तो ये नंबर्स को देख के बेसिकली सब चीज़ें सोची जाती हैं। क्यूरियोसिटी आप लोग अगर रखेंगे तो आप लोगों का बहुत अच्छा काम हो जाएगा। This is first. Second, are you thinking about numbers every day? उसी का एक्सटेंशन है दोस्तों। मैं नंबर्स को हर दिन सोचता हूँ, एवरी सिंगल डे। जैसे अभी एक मैच था जिसके अंदर मैंने 29 बॉल्स पे 72 रन बनाए, तो I would always calculate my strike rate कि भाई क्या मेरी स्ट्राइक रेट है, किसी भी क्रिकेटर का क्या एवरेज रहता है। जैसे मुझे क्रिकेट बहुत पसंद है तो मैं उसमें नंबर ही नंबर्स देखता हूँ। लाइक ये क्या है, basically every day, every single day you have to talk about numbers. आप किसी ना किसी तरीके से नंबर सोचने चाहिए। जैसे आप लोग अभी प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप लोग सिंपल ये चीज़ सोच सकते हो ना यार कि मतलब स्टेटिस्टिकली बातें कर रहे हैं हम लोग कि यार 20 चैप्टर्स है मैथमेटिक्स में, 300 सब टॉपिक्स हैं, 300 में से हमें कितने आते हैं, मतलब ऐसे चीज़ हम लोग मॉनिटर करते हैं, राइट। तो नंबर्स के बारे में हर दिन सोचना, और नंबर से तो आप हर दिन इंटरेक्ट करते ही हो। आप लोगों ने साइंस मैथ्स ली है, फिजिक्स के अंदर नंबर्स आते हैं, फिजिकल केमिस्ट्री के अंदर नंबर्स आते हैं, नंबर्स मैथमेटिक्स में तो है ही। तो आप हर जगह ये चीज़ सोच के देखो हर एक नंबर की क्या इंपॉर्टेंस है, राइट। कोई भी नंबर कहीं अपीयर करता है ना तो उसको रिलेट करने की कोशिश करो, उसको रिलेट करने की कोशिश करो। जैसे दोस्तों एक मेरे पास गाड़ी थी जिसका नंबर 6022 था। अब 6022 देखते ही आप लोगों के दिमाग में क्या आ रहा है? आप लोगों के दिमाग में अगर दोस्तों एवोगैड्रो नंबर आ गया ना तो बहुत अच्छा है, इसका मतलब इंटरडिसिप्लिनरी सोच पा रहे हो। एवोगैड्रो नंबर आप लोगों के दिमाग में आया, ऑब्वियसली एवोगैड्रो नंबर ये होता नहीं है, but 6022 the digits वो बेसिकली सेंस बना रही है। तो जब आप इस तरीके से सोचते रहो वो सबकॉन्शियस माइंड में डेवलप होता जाएगा, आपको पता नहीं चलेगा। ऐसा नहीं है दोस्तों मैं आप लोगों को 3 दिन की दवाई दे दूं और 3 दिन में आप सही हो जाओ, ऐसा नहीं होता है। ये धीरे धीरे ग्रेजुअल प्रोसेस है जो डेवलप होती रहेगी।
ठीक है, तीसरी चीज, do you know basis of all theories of mathematics. अब ये दोस्तों थोड़ा सा टफ आस्क है। जैसे मैं सिंपली तुम लोगों से पूछूं, अपने आप से ये पूछना question, sine A one plus sine A two, है ना, plus sine A N, right. अब A I are in A P, ठीक है, विद कॉमन डिफरेंस थीटा। तो ये सम आप लोगों ने कैसे रटा हुआ है, sine first term plus last term by two, sine n theta by two और साइन थीटा बाई टू। अगर आप लोगों ने इस तरीके से maths डेवलप की हुई है दोस्तों, तो आप बहुत ज़्यादा उम्मीद ना रखें अपने आप से, है ना, अपने आप से बहुत ज़्यादा उम्मीद मत रखो। अगर इस तरह देखो, इस तरह से याद करने के लिए रखा है तो ठीक है, बट ये आता कैसे है, ये फॉर्मूला आता कैसे, बेसिस क्या है, राइट। जैसे तीन चार चीजें मैं पूछता हूं आपसे, भाई साइन ए प्लस बी का formula sine A cos B plus cos A sine B होता है, उसके कितने प्रूफ्स आप लोगों को बताए, एनसीईआरटी में एक प्रूफ दे रखा है, क्या आप लोगों को आता है नहीं आता। हर एक थ्योरी का जो प्रूफ होता है मैथमेटिक्स में वो करना जरूरी है। दोस्तों फिजिक्स के लोग ये बोल सकते हैं कि बेटा ये तो आप मैथमेटिक्स में पढ़ोगे, मैथमेटिक्स के अंदर आपके पास ये ऑप्शन नहीं है, मैथमेटिक्स में सब चीज़ें वही करनी है। अगर किसी भी चीज़ का आपको बेसिस नहीं पता तो आप ये मान के चलिए दोस्तों आपने गलत तरीके से maths पढ़ी है और उस तरीके से मैथमेटिक्स डेवलप नहीं होती। मैथमेटिक्स में हर एक प्रूफ होता है ना दोस्तों, जैसे ये है ना एक टेलीस्कोपिक से बनता है, एक टेलीस्कोपिक बनती है इसके अंदर जिससे ये डिराइव होता है। और दोस्तों जिस तरीके से इस पर टेलीस्कोपिक बनती है ना, उस तरह के तीन क्वेश्चन jee Main में पीवाईक्यूज में आ चुके हैं, दो बार jee Advanced में पीवाईक्यू में आ चुके हैं। इसका मतलब jee Advanced वाले भी ये चीज़ मानते हैं कि हर एक थ्योरम का प्रूफ केवल प्रूफ नहीं होता, it is a problem solving strategy. अगर आपको थ्योरम का प्रूफ आता है तो वो स्ट्रैटेजी आपको आती है, तो उस स्ट्रैटेजी से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन jee Main या एडवांस में आएगा वो जब भी आएगा आप लोगों को पता होगा और आप लोग उसको सही करोगे। क्लियर है? ठीक है, चलिए अगला, do you always evaluate the answer till the end. ये दोस्तों बहुत अच्छी प्रैक्टिस है। बच्चे क्या करते हैं, उनको क्या है ना, कभी-कभी क्या है कॉन्सेप्ट बिल्कुल रिसेंटली पढ़े होते हैं ना, तो वो कॉन्सेप्ट लगा लेते हैं। फिर क्या करते हैं कि यार ये अब देखो ये कॉन्सेप्ट लग गया, अब ये कैलकुलेशन है, ये कैलकुलेशन तो हो ही जाएगी, आंसर निकल जाएगा और वो अगले क्वेश्चन पे बढ़ जाते हैं। दोस्तों आपको जब भी आप आंसर निकालते हो आप बिल्कुल एंड तक निकालिए, कितनी भी फ्रस्ट्रेटिंग कैलकुलेशन है गो थ्रू इट। अगर आप उस फ्रस्ट्रेटिंग कैलकुलेशन से गुजरते हैं, आप आगे बढ़ते हैं, जब आप उसको पास कर लेंगे तो वो कैलकुलेशन आपके दिमाग में बैठ जाएगी। ऐसी कैलकुलेशन कभी भी एग्जाम में आएगी तो आप फास्ट कर पाओगे। दोस्तों it is just like net practice. आप नेट प्रैक्टिस में कोई शॉट खेलते हो तो वही शॉट अच्छा आप लोग मैच में खेल पाओगे। जब आप आंसर निकालते हो ना तो एक्चुअली आप कुछ मेथड खुद से डेवलप करते हो, कुछ टीचर्स आपको बताते हैं मगर कुछ चीज़ें आप खुद डेवलप करते हो, करेक्ट। तो ये चीज़ें आप लोगों को ध्यान रखनी है। जैसे सिंपल सी बात है दोस्तों, अगर मेरे को मान लो ये निकालना है sigma n plus n square plus n cube, राइट। अब n is equal to one से ट्वेंटी। अब मुझे पता है दोस्तों ये twenty into twenty one by two plus twenty into twenty one by two into twenty sorry forty one by three आएगा, plus twenty into twenty one by two का होल स्क्वायर आएगा। अब दोस्तों मेरी कैलकुलेशन करने का एक तरीका है, ठीक है। ये दस आया, दो सौ दस मैंने कॉमन ले लिया हर जगह, इधर वन आएगा, इधर दो सौ दस में कॉमन ले चुका हूँ फोर्टी वन बाई थ्री, इधर दो सौ दस फिर से आ गया, करेक्ट। अब फिर देखो दोस्तों मैं दो सौ ग्यारह, दो सौ ग्यारह ये हो गया, इंटू थ्री करूंगा six thirty three plus forty one by three, ठीक है, इंटू टू हंड्रेड टेन है, investment six seventy four into seventy. अब देखो मैं सेवन को इससे तो मल्टीप्लाई कर ही सकता हूँ ना आराम से। अब यहीं पे अगर मैं इसको इवेल्युएट करता अलग से, इसको इवेल्युएट करता, इसको इवेल्युएट करता, ये मेथड तब डेवलप होते हैं जब आपने एंड तक कैलकुलेशंस कर रखी है, ठीक है। तो हमेशा आपको जो आंसर है ना दोस्तों वो बिल्कुल एंड तक इवेल्युएट करना होता है। ये चीज़ आप लोग दोस्तों हैबिट में डाल लीजिए। Fifth, do you explore better solution. अभी जैसे मैं अपने स्टूडेंट्स को दोस्तों क्वेश्चन जब देता हूँ ना, विद आंसर की देता हूँ, विद सोल्यूशन देता हूँ। आप सोल्यूशन कीजिए, आपको हमेशा रियलाइज होगा कि यार ये सोल्यूशन तो बहुत लेंदी जा रहा है। जैसे ही लेंदी, देखो पहले तो खुद से करना है, खुद से एक सोल्यूशन तो ढूंढो ही सही। अगर आप क्वेश्चन छोड़ते जा रहे हो ना कि यार ये तो मेरा टीचर बता देगा, टीचर बता देगा, टीचर बता देगा, तो बेटा टीचर की ही मैथमेटिक्स अच्छी होगी, तुम्हारी अच्छी नहीं होगी, <laughs> ठीक है। तो do you explore better solution का मतलब ये है कि आपने सोल्यूशन निकाला फाइट मार के, और फिर जो भी टीचर ने एक अच्छा सोल्यूशन बताया उस सोल्यूशन को आपने ढंग से कॉपी किया, बिल्कुल ईमानदारी से, बिल्कुल प्यार से आप लोगों ने ये काम किया। जब आप ये चीज़ कर लेंगे तो दोस्तों ये पांचों चीज़ें आप लोगों ने अगर अपनी हैबिट में डाल दी ना, इट इज़ दोस्तों दीज आर हैबिट्स. आप ऐसा ना सोचें कि यार ये कुछ और चीज़ है, दीज आर हैबिट्स. अगर इसको आपने हैबिट में डाल दिया तो आप लोगों का दोस्तों सारा का सारा काम हो जाएगा और आपकी मैथमेटिक्स बढ़िया हो जाएगी, ठीक है। और बाकी ये सब चीज़ें सीखने के लिए दोस्तों आप लोग मेरी क्लासेस के अंदर आ सकते हैं, और क्लासेस के अंदर दोस्तों आप लोगों को पता ही है अभी बढ़िया थर्टी परसेंट ऑफ चल रहा है, तो आप लोग जल्दी से दोस्तों सब्सक्रिप्शन लें। Let's crack it.